इस वक्त की बड़ी खबर एनडीए गठबंधन से निकलकर सामने आई है, जहां पर Pashupati Paras का पत्ता साफ कर दिया गया है, यानी कि चालीसों सीट में से एक भी सीट Pashupati Paras को नहीं दिया गया। चिराग पासवान के खाते में पांच सीट आई है। बता दें आपको कि चिराग पासवान को मुंह मांगी सीट दी गई है। आज जब जेपी नड्डा से चिराग पासवान की खास मुलाकात हुई तो मुलाकात में सब कुछ सेट कर लिया गया और Pashupati Paras के खाते में एक भी सीट नहीं आई। इस हाजीपुर सीट को लेकर लगातार वाद विवाद चल रहा था। चिराग पासवान कह रहे थे कि हम हाजीपुर सीट से चुनाव लड़ेंगे, उसके बाद Pashupati Paras कह रहे थे कि हम हाजीपुर सीट नहीं छोड़ेंगे। तो अब बीजेपी ने एक बड़ा निर्णय लिया है और चिराग पासवान को पांच सीट दिए गए हैं। हालांकि इससे पहले भी चिराग पासवान को लेकर खबरें आ रही थी और ये कहा गया था कि पाँच एक का फॉर्मूला बैठाया गया है, यानी कि चिराग पासवान को पांच लोकसभा सीट और एक राज्यसभा दी जाएगी। लेकिन इन सब के बीच अब Pashupati Paras का पत्ता साफ हो गया। चिराग पासवान और Pashupati Paras के बीच खूब अटकलें लगाई गई थी कि आखिर हाजीपुर सीट किसे दिया जाएगा, चिराग पासवान और Pashupati Paras में से क्या Pashupati Paras को हाजीपुर छोड़ना पड़ेगा। तो अब जो खबर निकलकर सामने आई है, चिराग पासवान के लिए बीजेपी ने बड़ा सेक्रीफाइस किया और Pashupati Paras का पत्ता साफ कर दिया, यानी कि अब Pashupati Paras एनडीए गठबंधन में रहेंगे या नहीं रहेंगे, इसको लेकर भी तमाम राजनीतिक जितने पंडित हैं वो ये कयास लगाने लगे हैं कि अब Pashupati Paras आरजेडी से संपर्क साधेंगे और Pashupati Paras अब एनडीए में नहीं रहेंगे। ये तमाम बातें राजनीतिक गलियारे में चल रही है। इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो नहीं पता, लेकिन हम आपको बता दें कि अभी जो खबर निकलकर सामने आई वो खबर ये कि चिराग पासवान को मुंह मांगी सीट दी गई है। जिस सीट से चिराग पासवान चुनाव लड़ना चाहते थे वही सीट दी गई है। हालांकि आज के बयान में भी चिराग पासवान से जब ये पूछा गया कि Pashupati Paras को कितने सीट मिली, क्या Pashupati Paras एनडीए गठबंधन में है या नहीं है, तो चिराग पासवान ने कहा कि मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि मैं एनडीए गठबंधन में हूं, मुझे वो सीट दी गई है जिस सीट की मैंने मांग की थी, लेकिन Pashupati Paras या कोई और दल बीजेपी के साथ है या नहीं, एनडीए गठबंधन में है या नहीं, ये तो नहीं पता। लेकिन जो खबर निकलकर सामने आई है वो खबर यही है कि चिराग पासवान को मुंह मांगी सीट मिली है। जितना चिराग पासवान चाहते थे, जिस जिस सीट पर चिराग पासवान ने हाथ रखा उसी सीट को बीजेपी ने चिराग पासवान को दिया है। चिराग पासवान लगातार बीजेपी के साथ बेहद ही ज्यादा मजबूती से खड़े रहे। लगातार जब से उनके पिता यानी कि रामविलास पासवान की मृत्यु हुई तब से चिराग पासवान खुद को Narendra Modi का हनुमान कहते आए और उन्होंने बीजेपी के लिए अपना विश्वास भी दिखाया और उस विश्वास का नतीजा आज चिराग पासवान को मिला है। Pashupati Paras का पत्ता साफ कर दिया गया। Pashupati Paras और चिराग पासवान की जो पारिवारिक लड़ाई थी, राजनीतिक लड़ाई थी, इन दोनों के बीच बीजेपी ने, Narendra Modi ने चिराग पासवान यानी कि अपने हनुमान को चुना है और Pashupati Paras को छोड़ दिया। Pashupati Paras की अब एनडीए में कोई पूछ नहीं है। एनडीए का साथ चिराग Pashupati Paras देंगे या नहीं, इस पर भी संशय बना हुआ है। लेकिन मौजूदा हालात में इस वक्त जो खबर निकलकर सामने आई है, सबसे बड़ी खबर कि चिराग पासवान को मुंह मांगी सीट दी गई है और Pashupati Paras का पत्ता साफ कर दिया गया। 24 के चुनाव में लोकसभा चुनाव के चालीसों सीट में से एक भी सीट Pashupati Paras को नहीं दिया गया, बल्कि चिराग पासवान को फर्स्ट प्रायोरिटी रखा गया। और जो जो चीज चिराग पासवान ने कहा, जिस जिस सीट की मांग की, चाहे वो हाजीपुर हो, जमुई या फिर इसके अलावा कोई भी सीट हो, तमाम सीटों को चिराग पासवान को दे दिया गया है। और चिराग पासवान इस वक्त बेहद ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। Pashupati Paras का पत्ता साफ हो चुका है। ये सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे थे। राजनीतिक गलियारे की एक एक खबरों के लिए आप देखते रहें First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.